ओम शान्ति आज 16.22 वाई दी साकार मुरली हैगी आज बाबा ने आख्या मीठे बच्चे संगम ते बाप आये हन तुसी बच्चयां दी दिल वा जान सिक वा प्रेमनाल सेवा करन होन इही ड्रामा पूरा हुन्दा है तुसी सब नोकार वापस चलना है आज दी मुरलेदा प्रश्न हैगा होन तुसी बच्चयां दी कर्मातीत अवस्था हो नहीं सकदी अन्त विच्च होवेगी क्यों क्योंकि तुसी आत्मा जदो कर्मातीत बणो ता तुहाननू पावन तत्वादा बणया होया शरीर चाहिदा है हलेता इही पंज तत्तव पतित हन जदो तत्तव पावन बणन ता कर्मातीत अवस्था होवे तुसी बच्चे जदों पूरे पावन बण जाओगे ता इत्थे रहे ही नहीं सकोगे पावन बणो ता पावन दुनिया विच पावन शरीर चाहिदा है इसले तुसी हले हाफ कास्ट हो अंत विच तुहाड़ा पूरा बुद्धियोग जम जावेगा तुसी पावन बण जाओगे तुहाड़े सारे विकरम विनाश हो जाणगे अते तुहाड़ी कर्मातीत अवस्था हो जावेगी आज दी मुर्लीदा गीत हैगा दूर देश दा रहन वाला ओम शांती दूर दे रहन वाले मुसाफिर जिस मुसाफिर नू सारे मनुख मातर अते जीव आत्मावा याद कर दिया हन जरूर असल विच सारियां जीवात्मावा मुसाफिर हन जी में बापनू परमात्मा परमधाम तो आउना पैंदा है उमें तुसी बच्चे भी परमधाम तो आउन्दे हो इही पार्ट बजाउन लई मैंनूता सारे कल्प विच इक ही वार आउना होंदा है तुसी एक वारी इत्थे आउंदे हो, फिर इत्थे ही पुनहर जनम लेंदे रहन दे हो मैं एक वार ही बच्यां दे कोल बच्यां दी दिल वा जान, सिक वा प्रेमनाल सेवा करण आउंदा हा बाप नुता सारे बच्चे प्यारे हन अजीहा कोई बाप नहीं जिसनू बच्चे प्यारे नहीं हुन दे बच्चे नू ही बाप तों वर्सा मिलदा है उहु है हद दा बाप, एह है बेहद दा बाप एह कोई जान दा नहीं कि बाप कदों आवेगा बाप कहन देहन मीठे बच्चे हुन ड्रामा पूरा हुन्दा है वापस चलना है राहा कोई वी जान दे ही नहीं सिरफ कह दिन देहन वैकुन ठवासी होया जा पार निर्वान गया हुन तुसी जान दे हो विच्चों तो कोई वी वापस जा नहीं सकदा जदो सब दा पाल्ट पूरा होवे ता बापनू आउना पैंदा है। तुसी जान दे हो असी सब आत्मावा जदो शरीर विच हां ता शरीर दे नाते पाई पैण हां। हर इक नू अपना अपना पाल्ट पूरा करना है, फिर सब नू अपने अपने समाते पाल्ट रपीट करना पवेगा, बापनू सारे याद कर दे हन, हे पतित पावन आओ, हे सीता दे राम आओ, इक राम इक इक सीता दे लई थोड़े ही आवेगा, सारियां सीता मादा इक ही र सब बच्चे याद कर दे हन, पगती कर दे हन, एह ड्रामा पंच हजार वर्यादा है, बाप कहन दे हन, तुसी अपने जन्मानू नहीं जान दे, मैं जान दा हाँ, लख्खा वर्यादी गल हो ही नहीं सक दी, मुख पहली गल हैगी, गीता दा पगवान कोण है, तुहाड़ा अनुमान होन सही लगया है, ज्रामा अनुसार पुल लणाते है ही, ता ते बाप आवर्ना, सिरफ गीता पढ़ननाल कुछ नहीं हुन्दा, बाप खुद ही आकर बच्यानू राजयोग सिखाउं दे हन, बाप क महंदे हन, इही नम्या नम्या गल्ला, जो मैं तुहाणू आके सुनाऊंदा हा, उहु सब प्रायलोप हो जावन गिया, इही परंपरा नहीं चल दिया, हर रोज मैं तुहाणू नम्या गल्ला दस्ता हा, तुसी एक दुज्जेनू सुनाऊंदे आंदे हो, इत्थेता मनुखानू कुछ भी पता नहीं हैगा, सुनन वाले, सुनाऊंदे हो, सब हैगे, सब चले जाणगे, उत्थे फिर नम्या गल्ला हो जाणगिया, उत्थे फिर किसीनू कुझ भी पता नहीं होवेगा, कि ऐसी सोला कला संपूरण कीमे बने, इह ते है ही प्रालब्द, सोला कला तो फिर चोदा कला बनांगे एह वी पता नहीं होवेगा पता होवे तारा जाई दी खुशी ही चली जावे बाप समझाऊंदे हन उच्चे ते उच्चा तरम सब तो देवी देवतातरम ही हैगा देवी देवतातरम स्थापन करण वाले नू पुल गए हन जिननी गीता दी महिमा है उस तो जादा ज्यान सुनान वाले दी महिमा होनी चाहिदी है और किसी तरम स्थापक नू पगवान नहीं आख्या जान्दा उहुस पगवान गीता दा इक ही हैगा सब्दा सद्गती दाता है इस समय सारे तमो परदान कबर दाखिल हो गए सन फिर बाबा आके सम नू जगाउं देहन इही पुरानी दुनिया ते खतम हो जान वाली है सारे वेदा शास्त्रयादा सार बाप ही आकर के सुनांदेहन इस समय तुसी हाफ कास्ट हो शुद्र तो ब्राह्मन बन रहे हो पूरा पवित्र कर्मातीत पिछाडी विच ही बनोगे पिछाडी विच बुद्धियोग पूरा जम जावेगा अते विकर्म सब भसम हो जानगे फिर वी एथे त्वहनू पावन नहीं बन एथे पावन बने बगैर नहीं जाओगे एथे पावन हो ही नहीं सकदा क्योंकि शरीर ही पतित है हुन पतित तो पावन बन रहे हो, फिर सत्युग विच शरीर वी पावन मिलेगा, पूरा पावन बन जामांगे, फिर एथे रहे नहीं सकांगे, जदो आत्मा पवित्तर हो जावेगी, फेर ता पंज तत्व भी पवित्तर हो जानगे, हुन तुसी बच्चे संगम ते हो, सच्चा सच्चा कुम्दा मिला एह ही है, पाणी दी गंगा ते जाना इही ता पगती मारग हैगा, सन्यासी लोग शनान करण जानदे हन, फिर वी कहनदे रहनदे हन, आत्मा निरलेप हैगी, बाप कहनदे हन, पगती मारग विच तुसी बह बहुत कुझ सुनया। हुन जज करो राइट की है। यह है अमर नात। जिस नाल तुसी अमर पुरिदे मालिक बन जान्दे हो। तुहां नू कदे काल खा नहीं सकदा। उत्थे कदे एवे नहीं कहांगे कि फलाना मर गया। इत्थे किन्ना डर रहनदा है मोत दा। उत्थे सिरफ चोला बदलनगे। पारत दी महिमा बहुत पारी है। जिन्नी बाप दी महिमा उन्नी पारत दी महिमा है। पारत विच ही लक्ष्मी नारायन दे मंदर सन। पर बाप नू नहीं जान दे। ता उहु कदों आये बरोबर सत्युग विच देवी देवतासन। जदो सत्य सत्युग नू लख्षा वर्दे दिन्देने उन्न ता ते ताही ते सत्युग वासियानो वी जान दे नहीं कोई वी बुद्धी तो कम नहीं लेंदा कहन दे हन गउंदे मुख तो गंगा निकली ओ होन गउं मुख तो गंगा की में निकल सकदी है फिर सुक्षम वतन वासी सुक्षम वतन विच बैल विखाउंदे हन ओहु शास्तर हन अलप काल दे लई आदा कलप चल दे आये हन इही सब गल्ला तो हाड़े बुद्धी विच हन मोस्ट बिलवड बाप चिल्डरानू समझातन दे हन होन ता तुसी सब कुछ समझ गए हो तुसी स्रेष्ट ते स्रेष्ट सीगे होन तुसी होश्यार बन फेर तो लक्षमी नारैन बन रहे हो लक्षमी नारैन दा पता ही नहीं कि कदो राज करके गए राधे कृष्ण दावी किसी नू पता नहीं है लक्षमी नारैन दा कुझ वी पता नहीं राम नू तरेता विच विखाउंदे हन कृष्ण नू द्वापर विच राधे कृष्ण हन सत्युग दे इही सब तुसी जान दे हो सब तरम कीमे रपीट हो मनगे फलाना तरम स्थापन का दों होवेगा उहुवी सब समझन दियां गल्लाने हर एक मनुख रचना रचदा हैगा फिर पालना वी करदा विनाश नहीं करदा हद दी रचना करण वाला बाप अलप काल सन होन बेहद दा बाप बेहद दी रचना रचदे हन बाप कहनदे हन इस समय सब पतित ब्रस्टाचारी हो गए सन इक गीत वी हैगा कहनदे हन पारत दी की हाल हो गया है फिर दूसरे गीत वीच कहनदे हन कि सड़ा पारत सब तो उंच्चा की हो हुन हो गया है देखो किनना रोला पांदे रहंदेने बाप कहन दे बच्चे तीरज रखो इही खेल हैगा हुन दुख दे दिन पूरे होंगे सुख दे दिन आ गए हन एहस नरक तो हुन स्वरग बढ़ना है तुसी सारे वापस पर अमदाम विच जाओगे बाप इस पराए देश विचान देहन कहन देहन मेरा एह जनमस्थान है नहीं ता कोई के में आकर के नए तरमदी स्थापना कर सकदा है तुसी जान दे हो देवी देवतामादा राजवी एथे ही हुन दा है जिसनू वेकुंठ आख्या जान दा है होन शान्ती देलई किन्ना कुझ कर देहन पर शान्ती ते हो ही नहीं सकदी जेकर 101 करोडवी शान्ती विच बैठ जान तावी शान्ती ना हो सके बापाखदेहन हे आत्मामा तुसी सुन दे हो अपने कन रुपी आरगंसनाल तुहाननू याद है इस ड्रामादा चक्कर कीमे फिर्दा है तुसी इस समय तिरकाल दर्शी हो तुसी ब्राह्मना दे सिवाए कोई तिरकाल दर्शी नहीं है हुन तुसी तिरकाल दर्शी बने हो तुसी नास्तिक सी हुन आस्तिक बने हो बापते सृष्टिदे आदी मद अंत दू तुसी जान दे हो तुहाननो तिन्ना लोकादी नोलिज मिली है सिवाए तुहाड़े किसी नूवी एह नोलिज नहीं हैगी लक्ष्मी नारायन नुवी तिरलोकी नात वा तिरकार दशी कहांगे तिरलोकी नात मनुख नहीं हो सकदे तुसी हुन तिन्ना लोकानू और तिन्ना कालानू जानने वाले हो लक्ष्मी नारायन नुवी तिरलोकी दाज्यान नहीं हैगा विश्णु नुवी ति लोक की नाथ नहीं कहन दे उन्नु स्वदर्शन चक्करधारी दिखाऊंदे हन हुन विश्णु दे दो रूप हसन लक्ष्मी ते नारायन राधे कृष्ण ही लक्ष्मी नारायन बन दे हन इस समय किन्ने यादगार मंदर बनाए हन पर इन्हा दा बायोग्राफी दा कोई भी जानदा ही नहीं उच्चे ते उच्चा पगवान एक है उहु उन्हा दा नाम है शिव रुद्र वी आख्या जानदा है इही है रुद्र ग्यानियग क्रिश्ण ग्यानियग हनदा ही नहीं क्रिश्ण ते सत्युगदा प्रिंस है उहु की यग रचेगा रुद्र यग तो विनाश ज्वाला परवजलित हुन्दी है सत्युग विच यग रचंदी लोड नहीं इस ग्यान यग दे सिवाए बाकी सब हैगे मटीरियल यग बाप ने समझाया है इन्हानू यग क्यों आख्या जान्दा है एहे जो पुरानी दुनिया दी समगरी हैगी उहु सब इस विच स्वाहा होण वाली है इसलिए आख्या जान्दा है परंपिता परमात्माने यगर अच्या जिस विच मनुख देवता बन देहन देवतावादे पैर इस दुनिया विच नहीं आउंदे तो हानूते बापने सब कुछ साक्षातकार करा दिता है अच्छा मिठे मिठे सिकीलदे बच्या प्रती मात्पिता बाप दादा याद प्यार अते गुड मोर्निंग रुहानी बाप दी रुहानी बच्यानू नमस्ते तारना दे लई मुख सार है अपने शांत स्वदर्म विचिस्थित रहना है इही वानप्रस अवस्था है वापस कर जाना है इस लई बाप दी याद अजप्पा जाप चल दी रहे कर्मातीत बणन देलई संपूरण पावन बणना है जोवी विकर्मादा बोज है याद दी यात्रा विच रहे के उतार देना है याद दी शक्ती नाल विकाराते जित पानी है आजदी मुर्लीदा वर्दान हैगा शुद्ध संकल्पा दे केराव द्वारा सदा छत्र चाया दी अनबूती करण वाले कराउन वाले द्रिड संकल्पता रिबव तुहाड़ा एक शुद्ध अते शक्ती शाली संकल्प बहुत कमाल कर सकदा है शुद्ध संकल्पा दा बंधन जा कराव कमजोर आत्मामा दे लई चत्र चाया बन सेफ्टी दा साधन अते किला बन जान्दा है सिरफ इस दे अभ्यास्तो पहला युद्ध चल दी है व्यर्थ संकल्प शुद्ध संकल्पानों कट कर दे हन पर जेकर द्रिड संकल्प करो ता तुहाड़ा साथी स्वयम बाप है विजय दा तिलक सदा है ही सिरफ इसनों इमर्ज करो ता व्यर्थ आपे ही मर्ज हो स्लोगन हैगा फरिष्टा स्वरूप दा साक्षातकार करण देलई शरीर तो डिटैच रहन दा अभ्यास करो ओ शांती